Hello everyone and once again welcome to WS Tech programming channel. Guys मैं हूं भागीरथ गिरी और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं PHP का math function जो कि है rand. ये क्या करता है, आपको एक रैंडम वैल्यू जनरेट करके देता है। अब रैंडम वैल्यूज का कहाँ कहाँ यूज होता है ये मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हम इसके सिंटैक्स ओवरव्यू पे चलेंगे, फिर उसको एक बार यूज करके देखेंगे, फिर हम समझेंगे कि रैंडम function हम कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं एक फाइल के अंदर यहाँ पर कोड लिखना शुरू करूंगा। तो मैं आपको सिंटेक्स दिखा देता हूँ। सिंटेक्स में आपको सिंपली rand लिखना है, देन आपको पास करना है दो चीजें। सबसे पहली चीज कि रेंज आपको देनी है। एक्चुअली यहाँ पर दो चीजें जो है वो रेंज है, तो रैंडम नंबर जनरेट करके देगा आपको। तो मैंने बोला वन से फाइव के बीच में कोई रैंडम नंबर जनरेट करना है, तो वन टू थ्री फोर फाइव ये पांच नंबर्स हैं, इनके बीच में रैंडम नंबर जनरेट करेगा। कभी वन कर देगा, कभी फोर कर देगा, कभी थ्री कर देगा, कभी टू कर देगा, कभी फाइव खुद ही कर देगा। अगर मैं यहाँ फाइव हंड्रेड लिख देता हूँ तो वन से फाइव हंड्रेड के बीच में रैंडम नंबर जनरेट करके देगा। तो कभी वन आएगा, कभी टू आएगा, कभी थ्री, इस तरीके से क्या करेगा आपके लिए रैंडम नंबर्स जनरेट करके देता जाएगा। और मैं अगर यहाँ हंड्रेड से फाइव हंड्रेड लिखूँ तो ये हंड्रेड से फाइव हंड्रेड के बीच में रैंडम नंबर जनरेट करेगा। तो मैं एक बार इसको यहाँ पर इको करके दिखाता हूँ आपको कि कैसे ये हमको प्रोवाइड करता है। और ये क्या करता है, एक नंबर आपको रिटर्न करता है। तो जो चीज़ ये रिटर्न कर रहा है उसको दिखाने के लिए आपको इको का यूज करना पड़ता है। तो यहाँ पर रिफ्रेश, और आप देख सकते हो थ्री डिजिट का मेरे पास एक नंबर आया। अब जितनी बार मैं रिफ्रेश करूंगा उतनी बार आप स्क्रीन पर ऑब्जर्व करना एक नया नंबर आता जा रहा है। हर बार क्या हो रहा है, एक नया नंबर आता जा रहा है, क्योंकि हंड्रेड से फाइव हंड्रेड के बीच में बहुत बड़ी रेंज है, कोई भी नंबर इसके अंदर से बार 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 आ सकता है। अब बात हो गई ये हमारी कि हंड्रेड से फाइव हंड्रेड के बीच में ये रैंडम नंबर्स दे रहा है। सपोज मैं अगर वन से फाइव के बीच में आपको दिखाऊं तो वन से फाइव के बीच में भी ये रैंडम नंबर्स देगा। तो पहले वन दे रहा है, फिर टू, फिर थ्री, फिर फाइव, फिर फोर। आप इस तरह देखोगे तो ये स्वैपिंग करता रहेगा नंबर्स की। बट इसका फायदा क्या, यूज क्यों करें हम इसको? तो आपने अक्सर देखा है कि आप जब भी आ, किसी जगह पर रजिस्टर करते हो तो आप एक ओटीपी के लिए रिक्वेस्ट करते हो, वन टाइम पासवर्ड के लिए रिक्वेस्ट करते हो। तो जो वन टाइम पासवर्ड होता है वो आप रैंडम से बना सकते हो। अब आपने देखा कि वन टाइम पासवर्ड कहीं पर फोर डिजिट का होता है, कहीं पर वन टाइम पासवर्ड जो होता है वो फोर डिजिट का हो सकता है। तो यहाँ पर ऐसे चार डिजिट्स के लिए जगह होती है। तो वो चार डिजिट्स कहाँ से शुरू होंगे, तो वो शुरू होंगे वन थाउजेंड से लेकर नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन तक। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से वन थाउजेंड से शुरू करेंगे और नाइन थाउजेंड नाइनटी नाइन हंड्रेड तक की एक रेंज देंगे। अब मैं इसको इको करवा के दिखाता हूँ और आप देखना एक ओटीपी जनरेट हो रही है, हर बार एक नया नंबर जनरेट हो रहा है। That's why it is called one time password. एक बार जनरेट हुआ, फिर वापस रिफ्रेश करोगे, वापस हिट करोगे, नया जनरेट होता है, कुछ ना कुछ नया जनरेट होता जाता है। अब कहीं पर होती है कि सपोज सिक्स डिजिट की ओटीपी है, तो आप सिक्स डिजिट की है तो दो डिजिट यहाँ पर बढ़ा दो, बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है। तो दो दो डिजिट्स यहाँ पर मैंने बढ़ा दिए, अब ये सिक्स डिजिट की ओटीपी देने लग गया आपको। तो ओटीपी का कंसेप्ट जहां भी आपको सर्वर साइड लैंग्वेज में लगाना होगा या सर्वर साइड यानी PHP के अंदर हमको जहां भी ओटीपी का कंसेप्ट लगाना होगा, हम सिंपली क्या करेंगे, rand function का यूज करेंगे। ये एक math function है, इसलिए न्यूमेरिकल वैल्यूज आपको जनरेट करके देगा और हर बार एक रैंडम वैल्यू जनरेट करके देगा, क्योंकि इसके पास बहुत बड़ी रेंज है। सो आई होप गाइज आपको रैंडम function अच्छे से समझ में आ गया होगा। That's it for this video, thank you so much for watching.